सभी फ्यूचर मेडिकल्स और पेरेंट्स को Ved Prakash Beniwal का नमस्कार। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम कुछ कमेंट्स और कुछ व्हाट्सएप पे जो हमारे पास क्वेरीज आई थी एफएमजी के रिजल्ट्स को लेके या एनबीई के बारे में कुछ जानकारी के लिए, वो हम आपको रिप्लाई करना चाहेंगे। सबसे पहले टेन और इलेवन परसेंट जून के एफएमजी का रिजल्ट देख के बहुत से स्टूडेंट और पेरेंट्स ये थोड़ा पैनिक सिचुएशन में आ गए कि यदि रिजल्ट ऐसे ही रहेगा तो वो स्टूडेंट्स कैसे क्लियर कर पाएंगे एफएमजी को, और यदि इस तरीके से सिर्फ बाईस हज़ार में से दो हज़ार स्टूडेंट पास होते हैं, तेईस सौ स्टूडेंट पास होते हैं, तो बाकी स्टूडेंट क्या करते होंगे। ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स की और पेरेंट्स की क्वेरीज थी। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारे पास एक 2003 से लेके 2020 तक का एक नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन की तरफ से हमने एक जानकारी मांगी थी, जो डेटा अवेलेबल है जिसमें टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने अटैम्प्ट हुए हैं, एनबी उसको कैसे काउंट करता है, किस ईयर में कितना रिजल्ट रहा था, कब लोवेस्ट रहा था, कब हाईएस्ट रहा था, वो सारा डेटा हमारे पास में है। तो उसको हम एक सिंप्लीफाई वे में बनाकर आपको अपडेट करने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से ऑलमोस्ट 10 में से 7 या 8 एफएमजी अपना एग्ज़ाम क्लियर करके और इंडिया में प्रैक्टिस कर रहे हैं या पीजी कर रहे हैं। हार्डली मेरे ख्याल से 15 टू 20% स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने या तो ये प्रोफेशन चेंज कर दिया है या वो किसी और बिजनेस में लग गए, या फिर वो सिर्फ जब अपना काम कर रहे हैं तब एफएमजी का फॉर्म फिल करते हैं और एग्ज़ाम देने के लिए आते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स की क्वेरी ये थी कि एफएमजी को कितने अटेम्प्ट्स में पास करना ज़रूरी है, क्योंकि जब भी आप गूगल करते हैं तो गूगल में कुछ वेबसाइट्स या ब्लॉग्स हैं जो आपको गूगल में टॉप में दिखाई देंगे 1 2 3 पोजीशन पे, जहाँ पे लिखा रहता है कि आपको सिर्फ 3 अटेम्प्ट मिलते हैं। तो आप सभी को हम अपडेट करना चाहेंगे कि जब foreign medical graduate examination regulations 2002 बना था, जब ये एक्ट बना था, तब इनिशियली इसमें ये क्लोज था कि आप एफएमजी सिर्फ 3 बार दे सकते हो, लेकिन बाद में इसको रिवोक कर दिया गया था और फिर अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स कर दिए। तो एज ऑन डेट ऐसा है कि अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स हैं, आप कितनी बार भी एग्जाम लिख सकते हैं। फिर बहुत से पेरेंट्स का कंसर्न था कि जब नेगेटिव मार्किंग नहीं है और उसके बाद भी 0 या 5-7 मार्क्स आ रहे हैं तो क्या वो रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या जिनके बहुत कम मार्क्स आए हैं उनका दावा ये था कि वो एग्ज़ाम बहुत अच्छा करके आए हैं लेकिन वो रीचेकिंग करवाना चाहते हैं, रिवैल्यूएशन कराना चाहते हैं, या वो अपने आंसर की देखना चाहते हैं। तो हम आपको अपडेट करना चाहते हैं, नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन के पास ऐसी कोई भी व्यवस्था नहीं है जो ये पारदर्शिता दिखाए या जो आपको अपनी आंसर शीट दिखाए या उसके आंसर की जो आपका क्वेश्चन था, क्वेश्चन पेपर आया था उसके आंसर की या उसके क्वेश्चन वो आपको डिस्प्ले करे या वो आपको वो सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए। ऑलरेडी जैसा कि एक लास्ट वीडियो में हमने बोला था कि मुंबई हाई कोर्ट में भी इस चीज़ को लेके एक मुकदमा चल रहा है, हमारे कॉलीग ने किया और काफ़ी अच्छा वो काम कर रहे हैं, लेकिन अभी तक एनबी की तरफ से वैसा कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं है ट्रांसपेरेंसी बताने के लिए कि हम कितना ट्रांसपेरेंटली ये रिजल्ट्स को प्रिपेयर करते हैं।
इसके अलावा बहुत से स्टूडेंट्स के ये भी डाउट्स हैं कि जो F M G L 2021 आया है इसमें एक क्लोज लिखा है कि आपको विद इन टेन ईयर्स आपकी एम बी बी एस कंप्लीट करनी है और नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू भी पास करना है। ये एक रूमर है, मैं आपको बता देना चाहूँगा कि आपको टेन ईयर्स में आपकी एम बी बी एस की डिग्री कंप्लीट करनी है। आप जिस भी कंट्री में जा रहे हैं वहाँ से आपको टेन ईयर्स में डिग्री लेनी है, उसके बाद नेक्स्ट वन नेक्स्ट टू आपको इंडिया में आना है, वो आपका पार्ट अलग है, क्योंकि ऑलरेडी एनएमसी ने कर दिया कि आपको वहाँ से इंटर्नशिप करके आना, तो आप अपनी फाइनल डिग्री लेकर वहाँ से आ रहे हैं। अब आपको यहाँ नेक्स्ट वन नेक्स्ट टू देने में कितना टाइम लगता है उसका आपकी डिग्री की वैलिडिटी से कोई सरोकार नहीं है। यूजुअली आप देखेंगे तो इंडिया के बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज में ये रूल रेगुलेशंस ऑलरेडी हैं कि जितने ईयर का आपका कोर्स है उसके डबल ड्यूरेशन में यदि आप अपनी डिग्री नहीं करते हैं तो आपको उस डिग्री के लिए योग्य करार दिया जाता है। इसके अलावा यदि आपके किसी भी तरीके के डाउट्स हैं तो आप हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप के ऊपर भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं। और वीडियो के अंत में मैं आपसे जरूर कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे आगे आने वाले हमारे हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।